ब्लड गोलम नाम लेने से रूप कांप जाती है ना? क्या ये हमेशा से ही ऐसे थे या कुदरत ने किया इनमें कुछ ऐसा जुल्म? जानने के लिए फुल वीडियो देखना। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई लोग, आप himlands के नेदर के बारे में जानते ही होंगे कि वो कितनी खतरनाक जगह है। कभी वहाँ पे अजीबोगरीब स्ट्रक्चर दिखते हैं, कभी खतरनाक एंटिटीज़ घूमती हुई दिखती हैं। लेकिन आज से कुछ टाइम पहले himlands का नेदर ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। वहाँ पर भी कई सिटीज़ थी, वहाँ पे लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे से खुशहाल तरीके से वहाँ पे अपना जीवन व्यतीत करते थे और उनकी सुरक्षा के लिए तैनात थे वहाँ पे कुछ गोलम्स जो इतने ज़्यादा खतरनाक थे कि उनका एक गोलम हमारे सौ नॉर्मल गोलम पे भारी पड़ने वाला था। लेकिन जैसा कि आप सभी को तो पता ही है कि गर्लफ्रेंड के नखरे और himlands में खतरे कभी ख़त्म होने से रहे। तो वैसे ही एक दिन आता है जो कि पूरे himlands को और उसके नेदर को बदल के रख देता है। तो भाई जैसा कि आप सभी को पता है कि हर एक वर्ल्ड का एक गॉड होता है। तो जैसे हमारा minecraft का वर्ल्ड है उसका एक गॉड है जिसका नाम है द अल्माइटी नॉच। वैसे ही himlands के नेदर का जो गॉड है उसका नाम है द अंडरग्राउंड लॉर्ड। और ये अंडरग्राउंड लॉर्ड नेदर के अंदर लगभग बीस हज़ार ब्लॉक नीचे एक एंशिएंट सिटी में रहा करता था, जिसकी पूजा हमारे himlands का हर एक एंटिटी करता था। यहाँ तक कि वो डार्क एंटिटी जिसके लिए हमारा होगालाला काम करता था वो भी इस लॉर्ड की पूजा किया करता था। तो भाई जो हमारा ओवरवर्ल्ड और हमारा नीदर था ये बहुत ही खुशहाली से अपना सब चल रहा था, लेकिन इस खुशी में लगने वाली थी आग, क्योंकि अंडरग्राउंड लॉर्ड की पूजा करने के लिए जिस गोल्ड ओर की आवश्यकता पड़ती है वो इतना ज़्यादा रेयर है और इतना ज़्यादा खतरनाक है कि अगर उसे किसी नॉर्मल प्लेयर के हाथ में मिल जाए तो उसकी वजह से, उसकी सहायता से पूरे के पूरे himlands को कॉन्कर कर सकता है। और इस ताकत की खोज में himlands में जितने भी किंग्स थे वो सभी के सभी इसे ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। और इस रेस में सबसे आगे था द किंग बुरी, जो कि भाई एक बैड एस विलन था और इतना ज़्यादा खतरनाक बुचर था कि किसी को भी मारने से पहले वो एक बार भी नहीं सोचता था। उसके सामने में जो भी आया वो समझो गया, या तो फिर जान से या फिर जहान से, कैसे भी जाना तो उसका तय था। किंग बुरी अपने राज्य के सबसे होनहार लाइब्रेरियन की हेल्प लेके उस एंशिएंट सिटी को खोज डालता है और अपनी पूरी सेना के साथ नेदर की तरफ उस गोल्ड ओर को निकालने के लिए चल पड़ता है। नेदर पहुंचने के बाद वो देखता है कि वहाँ पे बहुत सारी सिटीज़ थी, तो वो अपनी पूरी की पूरी सेना को उन सिटीज़ पर खुले सांड की तरह हमला करने को बोल देता है और देखते देखते उसकी पूरी सेना उन सारी सिटीज़ की धज्जियाँ उड़ा देती हैं। कुछ टाइम तबाही करने के बाद आखिरकार उसे एंशिएंट सिटी मिल जाती है और वो अपनी पूरी सेना के साथ पर चढ़ाई कर देता है। वहाँ पे जितने गार्ड गोलम थे वो इनका सामना करने लगते हैं। लेकिन वो इतने ज़्यादा इनफ पावरफुल नहीं थे कि वो बुरी की सेना का सामना कर सकें और वो एक एक करके मरने लगते हैं। ये सब देख के अंडरग्राउंड लॉर्ड की दिमाग सनक जाता और वो अचानक से एक ऐसा डार्क स्पेल कास्ट करता है जिसकी वजह से जितने भी गोलम्स थे उनकी जो स्ट्रेंथ इंटू हंड्रेड हो जाती है और साथ में जितने भी लोगों को मार रहे थे उनका खून पीकर वो अपनी हेल्थ को रीजनरेट कर सकते थे और साथ में अपनी स्ट्रेंथ को और ज़्यादा बूस्ट कर सकते थे। देखते ही देखते उनके अंदर इतनी ताकत आ जाती है कि वो बुरी की सेना का फुल तरीके से सफाया करने लगते हैं। लेकिन तभी आता है इस कहानी का सबसे इंटरेस्टिंग मोड़, जब अंडरग्राउंड लॉर्ड और बुरी की आमने सामने फाइट होती है। बुरी के अंदर इतनी ताकत नहीं थी कि वो एक गॉड से लड़ सके, लेकिन क्योंकि वो एक ह्यूमन ही था। लेकिन उसके पास जो मायावी लोग थे, विजर्ड के पूर्वज थे, वो, वो उसकी इतनी ज़्यादा मैजिकल पावर्स दे रखे थे जिसकी वजह से वो उस गॉड की पूरी तरीके से सामना कर पा रहा था। लेकिन अंडरग्राउंड लॉर्ड इतना ज़्यादा पावरफुल था कि वो पूरी सेना को एक तरफ से गिराता हुआ जा रहा था। बुरी की अपनी सेना की ये हालत देखकर उसे सदमा सा लग जाता है और सोचता कि मेरी सेना जो अब तक की सबसे खतरनाक सेना चुटकियों में कैसे ख़त्म हो रही है, और ऐसे ही रहा तो मेरे साथ लड़ने के लिए कुछ ही देर में कोई नहीं बचेगा। तो वो विजर्ड के बुजुर्गों से बात करता है कि मुझे कुछ ऐसा बना के दो जिसकी वजह से मैं इसकी शक्तियों को कुछ टाइम के लिए छीड़ कर सकूं और इसे बंदी बना सकूं। बुरी के कहने पे विजर्ड के बुजुर्गों ने एक ऐसा पोशन तैयार करता जिसका नाम होता है पोशन ऑफ कंट्रोल। इसको मारने के बाद अंडरग्राउंड लॉर्ड की पावरें बहुत ही ज़्यादा वीक हो जाती हैं और ये सब देख के उसका दिमाग पागल होने लगता है कि अब मैं अगर यहाँ पे रुका तो मैं मरने वाला हूँ, और वह तुरंत से वहाँ से गायब हो जाता है। इस फाइट को जब बुरी जीतता है तो सबसे पहले वो गोल्ड ओर को ढूंढने के लिए पूरा का पूरा एंशिएंट सिटी पूरा ढूंढ डालता है, लेकिन वो उसे कहीं भी नहीं मिलता क्योंकि हमारा गोल्ड और एंशिएंट सिटी के सबसे सीक्रेट लोकेशन पे ही स्पॉन होता था, इसकी वजह से उसके मिलता नहीं है। तो वो थक हार के जब वापस आने लगता है तो उसकी नज़र पड़ती है इन गोलमों पे जो अभी तक इतने सारे लोगों का खून बहा चुके होते हैं, उनका खून पी चुके होते हैं, जिसकी वजह से इनकी पूरी बॉडी पूरी तरीके से रेड हो रखी है और इनकी स्ट्रेंथ इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी होती है कि इस टाइम पे अगर ये किसी भी एंटिटी को सिंगल हिट कर दें तो उसी टाइम उस दम तोड़ दे। तो जैसा देखता है कि इन-, इनके अंदर इतनी ज़्यादा पावर है तो इनको याद आता है कि इसके जो वर्ल्ड में हमारा इनका जो सबसे खतरनाक वेपन है इनका इंडर ड्रैगन, जिसकी एक ब्रेथ पूरे के पूरे himlands को खतरे में डाल सकती है, उसके पास कोई ना पहुंचे, इसको गार्ड करने के लिए उसे एक गार्डियन की ज़रूरत थी। और ये गार्डियन, ये ब्लड गोलम जो कि ये इसका नाम देता है, उसके अलावा और कोई भी नहीं हो सकते थे। तो भाई ये उसे कैद करता, उसके बाद ला के स्ट्रांग होल्ड की सुरक्षा के लिए दे देता है, क्योंकि ये खून को पीते थे इसलिए बुरी ने इनका नाम ब्लड गोलम रखा था और इनका मेन खाना खून है।
अगर ये खून पीते जाएंगे तो इनकी पावरें लगातार बढ़ती जाएंगी। और भाई सबसे बड़ी बात, himlands तो यहाँ पे सेफ हो गया, अब यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होल्ड में कोई जा नहीं सकता, सब कुछ सेफ है, हमारे ब्लड में पूरा कर रहे हैं। लेकिन बुरी ने जो अंडरग्राउंड लॉर्ड के साथ किया है उसका क्या नतीजा निकलेगा ये देखने लायक है, क्योंकि अंडरग्राउंड लॉर्ड पूरी तरीके से इविल बन चुका है। उसकी कई दिनों से पूजा नहीं हुई, कई साल हो गए उसकी पूजा हुए, इस वजह से उसकी पावरें छीड़ हो गई हैं। लेकिन जिस दिन उसकी पूजा हुई और उसे अपनी पावरें वापस मिली, वो himlands में क्या तांडव करेगा ये देखने लायक है। और क्या कैसे हमारे स्मार्टी भाई इस तांडव से himlands को बचा पाएंगे और अपने इस अंडरग्राउंड लॉर्ड को डिफीट कर पाएंगे। तो भाई मिलते हैं अगली वीडियो में और देखते हैं अगली बार कौन सा चैलेंज मिलता है, करेंगे अच्छे तरीके से। भाई अगर आपको स्टोरी पसंद है प्लीज़ लाइक करना, चैनल को subscribe करना और भाई हाँ कमेंट करके बताओ प्लीज़। और स्मार्टी भाई के पास वीडियो पहुंचा के रहना है, कैसे भी मेरे को नहीं पता, पहुंचा दो यार, बहुत मेहनत लगी कसम से बोल रहा भाई, तीन बजे रिकॉर्डिंग कर रहा मैं, पहुंचा दो बस। Bye bye.